Hello friends, my name is Rakesh Kumar Sinha और मैं आप लोगों के सामने एक नया वीडियो लेकर आया हूँ।
जिसका टॉपिक है ड्रेनेज। ये काफ़ी लंबा वीडियो है, मैं इसको बहुत सारे पार्ट्स में मैंने इसको डिवाइड किया है ताकि ये ज़्यादा लंबा ना हो और आप लोगों को बोरिंग ना लगे। चलिए देखते हैं ये वीडियो क्या कहता है। देखिए कुछ डिफिनीशंस देखते हैं, सम डिफिनीशंस। ड्रेनेज सिस्टम, जिसको हिंदी में अपवाह तंत्र या प्रवाह प्रणाली कहते हैं। The drainage system is an integrated system of tributaries and a trunk stream which collect and funnel surface water to the sea, lake or some other body of water. यहाँ ड्रेनेज सिस्टम एक इंटीग्रेटेड सिस्टम है, मतलब नदी और उसके सहायक नदी, river and its tributaries. यहाँ पे ट्रंक स्ट्रीम यूज किया गया है मेन कोर्स ऑफ river को। ट्रंक स्ट्रीम और उसकी ट्रिब्यूटरीज का जो इंटीग्रेटेड सिस्टम है उसको ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं, ठीक है। और जो ड्रेनेज सिस्टम है ये सरफेस वाटर को जो बारिश के द्वारा आता है उसको सी की तरफ फनल करता है, सी, लेक या कोई भी अदर
वाटर बॉडी की तरफ ये डायरेक्ट कर देता है।
नेक्स्ट देखते हैं ड्रेनेज बेसिन, इसको जल संभर भी कहते हैं। The total area that contributes water to a single drainage system is known as drainage basin. ये, ये देखिए सिंपल डेफिनेशन से पता चल जाता रहा है कि जो टोटल एरिया है एक सिंगल ड्रेनेज सिस्टम को, जो ड्रेनेज सिस्टम का हमने डेफिनेशन ऊपर देखा, सिंगल ड्रेनेज सिस्टम को वाटर कंट्रीब्यूट करता है उसको ड्रेनेज बेसिन कहते हैं। हम लोग नेक्स्ट इसको फिगर में देख लेंगे, क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ये देखिए, ये हमने, मैंने यहाँ पर गंगा का ड्रेनेज बेसिन दिखाया है समझाने के लिए। गंगा का ड्रेनेज सिस्टम हम लोग डिटेल्स में बाद में देखेंगे। यहाँ जो गंगा का सोर्स है, सोर्स ऑफ गंगा यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ से गंगा, गंगा शुरू हो रही है और यहाँ से देखिए जाते हुए कानपुर से होते हुए ये यहाँ पर बे ऑफ बंगाल में मिल जाता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इसकी जो सहायक नदियाँ हैं, बानस, यमुना, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, यहाँ सोन, ऊपर ऊपर left bank tributary Sharda, Ghaghara, Rapti, Gandak. तो ये गंगा और उसके सहायक नदियों का एक इंटीग्रेटेड सिस्टम है और इस इंटीग्रेटेड सिस्टम को हम लोग ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं। और यहाँ जो डॉटेड लाइन से जो ये, अ, कवर किया हुआ है, ये टोटल एरिया गंगा को वाटर में कंट्रीब्यूशन करता है। तो ये पूरा एरिया ड्रेनेज बेसिन हो गया। और एक तरह से ये, ये भी कह सकते हैं कि ये डॉटेड लाइन है, ये एक तरह से गंगा का वाटर डिवाइड भी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, water divide. An elevated area such as a mountain or an upland separates two drainage basin. Such an upland is known as a water divide. अभी हम लोग देखें ड्रेनेज बेसिन का डेफिनेशन, तो हमने क्या देखा कि जो टोटल एरिया होता है जो कंट्रीब्यूट करता है ड्रेनेज सिस्टम को, वाटर कंट्रीब्यूट करता है, उसको ड्रेनेज बेसिन कहते हैं। तो यहाँ में हम देखते हैं स्ट्रीम ए स्ट्रीम बी, बीच में वाटर डिवाइड है। तो वाटर डिवाइड के इस साइड जो एरिया है, यही एरिया स्ट्रीम ए को पानी कंट्रीब्यूट करता है और इधर स्ट्रीम बी को पानी कंट्रीब्यूट करता है। स्ट्रीम ए का पानी स्ट्रीम बी में नहीं जाएगा और एक दूसरे में नहीं जाएगा। तो जो उभरा हुआ भाग, अपलैंड, ऊंची भूमि जो दो ड्रेनेज बेसिन को डिवाइड करती है, उसको वाटर डिवाइड करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम लोग ले सकते हैं, जैसे अम्बाला जो हरियाणा में आता है, जो चंडीगढ़ और पंजाब के बॉर्डर के पास है, वो सिंधु नदी और गंगा का वाटर डिवाइड है। नेक्स्ट देखते हैं। Note, world's largest drainage basin is of the Amazon river. ये नोट करने वाली बात है कि हमारा वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन किसका है, तो अमेजन रिवर का है। एक क्वेश्चन देख लेते हैं, which river has the largest basin in India? तो इसका आंसर है the Ganga basin is the largest. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। Drainage pattern, it refers to a design which a river and its tributaries form together from its source to its mouth. Source मतलब जहां से उद्गम स्थल और माउथ जहां पर समुद्र में मिलता है उसको माउथ बोलते हैं। तो क्या हमने देखा कि drainage pattern is a design जो नदी अपने सहायक नदियों के साथ मिलकर बनाती है, एक डिजाइन है। ठीक है, factors controlling the pattern of drainage in a region includes, क्या क्या फैक्टर हैं जो ड्रेनेज पैटर्न को कंट्रोल करती है, वो सब ड्रेनेज पैटर्न कंट्रोल करने वाले फैक्टर्स को हम लोग देखते हैं। पहला है topography, slope of land, land का कैसा ढाल है, अंडरलाइंग रॉक स्ट्रक्चर, आधारभूत, आधारभूत पत्थरों का स्ट्रक्चर कैसा है, टेक्टोनिक एक्टिविटीज। टेक्टोनिक एक्टिविटीज देखिए इसका कहने का मतलब है कि the process which control the structure and properties of the earth crust and its evolution through time. मतलब प्रोसेस जो अर्थ क्रस्ट के प्रॉपर्टीज और स्ट्रक्चर को कंट्रोल किया है और उसके इवोल्यूशन में एक योगदान दिया है, उसको टेक्टोनिक एक्टिविटीज कहते हैं। Climatic conditions of the area, ये, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्लाइमेटिक कंडीशंस ऑफ एरिया मतलब सप्लाई ऑफ वाटर, वो बर्फीला एरिया है, रेगिस्तानी एरिया है, ज़्यादा बारिश होती है, कम बारिश होती है, तो ये क्लाइमेटिक कंडीशन बहुत ज़्यादा मैटर करता है ड्रेनेज पैटर्न में। लास्ट पॉइंट देखते हैं, above all geographical history of that region. ये जो ज्योग्राफिकल हिस्ट्री है इसका मतलब होता है the ways in which geographic phenomena have changed over time, मतलब किस तरीका से उसका ज्योग्राफिक फेनोमेना समय के साथ चेंज हुआ है, ये मैटर करता है ड्रेनेज पैटर्न के डिजाइन में। नेक्स्ट देखते हैं, in India following types of drainage pattern are found. देखिए यहाँ पर बारह तरीके का मैंने ड्रेनेज पैटर्न दिया है, बहुत सारे बुक्स में कहीं चार दिए हैं, कहीं पाँच दिए हैं, अ, कुछ बुक्स में बारह तक दिए हैं। तो मैंने सभी के ड्रेनेज पैटर्न को इसमें यहाँ पर दर्शाया है,
लेकिन एक से सात तक जो है हम लोग इसी का डिस्कशन करेंगे।
बहुत सारे बुक्स में यही कॉमन दिखते हैं, तो हम लोग यही एक से लेकर सात तक का डिस्कशन कर, करेंगे। बाकी अगर आप लोग को देखना होगा तो आठ से बारह आप नेट से या फिर कोई दूसरे बुक को रेफर कर लीजिएगा, गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, ये आरा-, आसानी से मिल जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, द एंटीसीडेंट और इनकॉन्सिक्वेंट ड्रेनेज। इनकॉन्सिक्वेंट का देखिए क्या मतलब है Drainage pattern which bears no apparent relationship to the underlying rock type और स्ट्रक्चर, मतलब ड्रेनेज पैटर्न जो, जो अपने जिस रॉक स्ट्रक्चर पे वो स्थापित हुआ है उससे उसका कोई रिलेशनशिप नहीं है, मतलब घुमा फिरा कर वो एंटीसीडेंट का ही बात करता है। तो एंटीसीडेंट और इनकॉन्सिक्वेंट दोनों एक ही हैं। देखते हैं एंटीसीडेंट क्या कहता है। An antecedent stream is a stream that maintains its original course and pattern despite the changes in underlying rock topography. ये अपने ओरिजिनल कोर्स को मेंटेन रखता है despite of changing in underlying rock topography. जो अंडरलाइंग रॉक टोपोग्राफी है वो चेंज हो रही है कि नहीं हो रही है उससे मतलब नहीं है, वो अपने ओरिजिनल कोर्स को मेंटेन रखता है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। This rivers are older than mountain. ये जो रिवर्स हैं, जो एंटीसीडेंट रिवर्स हैं, ये माउंटेन से पुरानी होती हैं। मतलब मैं इसके डिटेल्स में बताता हूँ, आगे मैं एक्सप्लेन करता हूँ, मैं ये टॉपिक पहले कवर कर लेता हूँ। Their gorges are the evidence of it. तो गॉर्जेस कैसे बनते हैं? जियोलॉजिकल अपलिफ्ट एंड इरोशन ये कंट्रीब्यूट करते हैं गॉर्जेस के फॉर्मेशन में, ठीक है। तो जो इस एंटीसीडेंट नदियों का जो गॉर्जेस हैं, ये जो है इनका एविडेंस है कि ये एंटीसीडेंट है और ये माउंटेन के बनने से पहले से बने हुए हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Many of the Himalayan rivers existed even before the Himalayan ranges were uplifted. ये कह रहा है कि जो हिमालयन river है, बहुत सारी हिमालयन river, सभी हिमालयन river नहीं, बहुत सारी हिमालयन river वो एंटीसीडेंट है, मतलब हिमालयन रेंजेस के बनने के पहले से वो एग्जिस्ट कर रही हैं। ये कैसे एग्जिस्ट कर रही हैं, मैं थोड़ी देर में डिटेल्स में बताता हूँ। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। जो पहले से एग्जिस्ट करने वाली नदियां हैं वो नदियां जो हैं वो तिब्बतन साइड में ओरिजिनेट हुई हैं और वो Himalaya को क्रॉस करती हुई भारत में आई हैं। नेक्स्ट देखते हैं। Gorges of the Indus, the Satluj, the Alaknanda, the Gandak, the Kosi and the Brahmaputra clearly indicates that these rivers are older than the mountains themselves. They originate from beyond the greater Himalayas. इन नदियों का जो गॉर्जेस हैं वो क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि ये माउंटेन से भी पुरानी है और वो
माउंटेन के बनने के पहले से हैं।
एक्चुअली देखिए एंटीसीडेंट ड्रेनेज जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ड्रेनेज है और जो हमारी हिमालयन नदियाँ जैसे हो गई, जैसे सतलुज, गंडक, कोसी, इंदूज, तो ये हमारा Himalaya के बनने से पहले है। अब ये कैसे है हम ये देखते हैं। देखिए जो एंटीसीडेंट रिवर्स जो होती हैं वो पहले से अपना एक रास्ता बना लेती हैं, वो अपना, वो अपना कोर्स को फॉलो करते रहती हैं। बीच में फोल्डिंग हुआ, फोल्डिंग होने के कारण जो, जो सतह का अपलिफ्टमेंट हो रहा है, देखिए जैसे कि नेक्स्ट फिगर में हम लोग जो देखते हैं कि यहाँ फिगर वन में ये दिखला रहा है कि एक सरफेस है, वहाँ पर एक river स्थापित है, इसका अपना कोर्स है। सेकंड फिगर में ये देखते हैं कि यहाँ पर फोल्डिंग हुआ है, सतह उभर गई है, लेकिन जो river है वो अपना रास्ता वैसा ही कंटिन्यू रखा है। यानी कि river कोर्स अपना मेंटेन किए हुए है, नीचे से सतह उभर रही है और river इरोशन करके वो जगह अपना बहने वाली रास्ता को इरोड करती हुई चली गई है और सतह उभरती गई और बीच में सतह का इरोशन हुआ है और नदी का रास्ता बन गया है। तो यहाँ इस फोटो से हमें क्लियर पता चल रहा है ये जो पहाड़ जो उभरे हैं ये बाद में उभरे हैं और ये नदी जो है, नदी है ये पहले से ही है, क्योंकि अगर रास्ता उभरा रहेगा तो नदी नहीं जाएगी ना, नदी तो ढलान पे जाती है। इसका मतलब ही यही है कि ये नदी पुरानी है और ये जो पहाड़ है ये बाद में उभरा है। यही सेम देखते हैं हम लोग दूसरे फोटो में।
यहाँ पर ए फोटो में देखते हैं कि यहाँ जो वन दर्शाया गया है, यहाँ पर ये पार्ट उभरा हुआ नहीं है और यहाँ से पहले से एक नदी गुजर रही है। और बी में देख रहे हैं कि यही जो वन वाला डिनोट किया गया है, यहाँ पर ये थ्री से डिनोट किया गया है और ये उभरा हुआ पार्ट है, यहाँ पर उभर गया है। फोल्डिंग के कारण ये एक माउंटेन बन चुका है और जो नदी यहाँ से गुजर रही थी वो नदी वैसे ही गुजर रही है, लेकिन यहाँ पर एक गॉर्ज बन चुका है। ये प्रूफ है कि जो गॉर्ज बनी है ये प्रूफ करती है कि रिवर जो थी वो एंटीसीडेंट है, ये माउंटेन के पहले से है, क्योंकि अगर माउंटेन उभर जाती तो उसके बाद इधर से नदी तो बहना इसका पॉसिबल नहीं था, वो तो ऊँचा होने के कारण उधर से जा ही नहीं, क्रॉस नहीं कर पाता। तो ये प्रूफ है कि जो गॉर्जेस हैं इसके माउंटेन में जो नदियों ने गॉर्जेस बनाया है, ये प्रूफ है कि रिवर्स पुरानी है माउंटेन से। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे रिवर्स एंटीसीडेंट है। बहुत बार क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि what do mean by antecedent river, और ये भी क्वेश्चन आता है कि ट्रू फॉल्स में कि Indus Sutlej are older than mountain, इस टाइप से क्वेश्चन आ सकता है। यहाँ पर एक नोट करने वाली पॉइंट है कि हिमालयन रिवर्स में जो गंगा है वो एंटीसीडेंट केवल शिवालिक रेंज के हैं, बाकी तीनों रेंज के वो एंटीसीडेंट नहीं है। Greater Himalaya, lesser Himalaya and Shivaliks, ये तीन रेंज Himalaya में है और ये गंगा जो है वो केवल शिवालिक्स के एंटीसीडेंट है, बाकी ग्रेटर और लेसर Himalaya के एंटीसीडेंट नहीं है। देखिए यहाँ पर ये दिखलाया है, ये हमारा भारत का नक्शा है। यहाँ पर ये जो डा-, डार्क पोर्शन है ये Himalaya के रेंजेस दिखलाया, रफली दिखलाया गया है। ये Himalaya के रेंज कवर करते हैं ये एरिया। यहाँ पर वन जो है ये ग्रेटर Himalaya है, सेकंड जो है ये लेसर Himalaya है, थ्री है ये शिवालिक्स है। तो गंगा जो है हमारा it's antecedent to Shivalik range and not all the ranges of Himalaya. मतलब दो और दो, एक और दो के लिए ये एंटीसीडेंट नहीं है, तीसरे के लिए ये एंटीसीडेंट है। क्योंकि देखिए ना, गंगा जो है वो उत्तराखंड के उत्तरकाशी, उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट से निकला है, तो उत्तरकाशी जो है वो सेकंड पे है, वो लेसर Himalaya में है, तो वन और टू पे तो हो ही नहीं सकता है। और ये अगर हो भी सकता है तो तीसरा से होता है, और वो है भी। इस शिवालिक का एंटीसीडेंट है, शिवालिक्स के उभरने से पहले गंगा अपना कोर्स मेंटेन कर चुकी थी, तो Ganga is antecedent to Shivalik range of Himalaya only. ठीक है, ये नोट करने वाले पॉइंट है। अगर क्वेश्चन आता है कि गंगा इज एंटीसीडेंट, तो आप लोग ये दिमाग में रखिएगा कि Ganga is antecedent only to Shivaliks. Next देखते हैं, consequent river. The rivers which follow the general direction of slope are known as consequent rivers. Simple है, डिफरेंस से पता चल रहा है कि वो रिवर जो जनरल डायरेक्शन, जो स्लोप का जनरल डायरेक्शन फॉलो करता है उसे कॉन्सिक्वेंट रिवर कहते हैं। यहाँ पे देखते हैं फिगर में कि यहाँ पर ढलान से एक नदी चली है, कॉन्सिक्वेंट रिवर, जो मोटा वाला रास्ता बनाया है, कॉन्सिक्वेंट रिवर कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, most of the rivers of peninsular India are consequent river. जो पेनिनसुलर India के जो मोस्ट ऑफ द रिवर्स हैं, सभी नहीं है, मोस्ट ऑफ द रिवर्स जो peninsular India के हैं वो कॉन्सिक्वेंट है।
Rivers like Godavari, Krishna and Kaveri descending from the Western Ghats and flowing into the Bay of Bengal are some of the consequent rivers of peninsular India. जो गोदावरी, कृष्णा, कावेरी जो Western Ghats से निकल रही हैं और वो बे ऑफ Bengal की तरफ जो अपना रास्ता बनाई हुई है वो कॉन्सिक्वेंट रिवर्स है पेनिनसुलर India का। अब देखिए कॉन्सिक्वेंट रिवर का जो पहला पॉइंट है इसमें ये कह रहा है कि जनरल डायरेक्शन ऑफ स्लोप, तो सभी नदियां तो स्लोप का जनरल डायरेक्शन से ही बहती है, पानी डालो वो उधर ढलान है जिधर उधर ही बहेगा, ये तो नॉर्मल नेचुरल लॉ है। लेकिन ऐसा नहीं होता है, बहुत सारे रिवर का जो कोर्स है वो बहुत सारे फैक्टर पे डिटरमाइन होता है। जैसे हम फिगर में ही देखते हैं जो ऑब्सिक्वेंट रिवर जो दिखाया गया है ये डायरेक्शन के अपोजिट दिखाया गया है, ये कैसे हो गया? तो यहाँ पर बहुत सारे फैक्टर्स हैं। मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो रिवर्स के जो कोर्स होते हैं वो बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करते हैं। तो कॉन्सिक्वेंट रिवर जो है स्लोप के जो जनरल डायरेक्शन फॉलो करता है उसे कॉन्सिक्वेंट रिवर कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं Subsequent streams. Subsequent streams are streams whose course has been determined by the selective headward erosion along weak strata. Weak strata मतलब कमजोर परत, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है कि सबसिक्वेंट स्ट्रीम वो स्ट्रीम होता है जिसका कोर्स डिटरमाइन होता है हेडवर्ड इरोशन के कारण, वीक स्ट्राटा पे जो हेडवर्ड इरोशन होता है उसके कारण उनका कोर्स डिटरमाइन होता है, ठीक है। This streams have generally developed after the original stream. ये जो स्ट्रीम सबसिक्वेंट स्ट्रीम होती है ये नॉर्मली मेन स्ट्रीम के डेवलप होने के बाद डेवलप होती है। Subsequent streams developed independently of the original relief of the land and generally follow path determine the weak rock belts. देखिए जो मैं बताया था वो सामने ही आ गया कि जो सबसिक्वेंट स्ट्रीम है वो इंडिपेंडेंट होती है, वो जो ओरिजिनल रिलीफ है, जो उभार है, सतह का जो उभार है उससे इंडिपेंडेंट होती हैं और वो फॉलो करती हैं वीक रॉक बेल्ट्स को, वीक रॉक बेल्ट्स को वो इरोड करती हैं और अपना रास्ता बना लेती हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक छोटा सा ऐड किया है। देखिए जो हेडवर्ड इरोशन है इसका हम लोग थोड़ा देख लेते हैं कि headward erosion is erosion at the origin to move back away from the direction of the stream, stream flow and so cause the stream channel to lengthen. मतलब जो हेडवर्ड इरोशन है ये ओरिजिन जो सोर्स है वहां से ये स्टार्ट होता है और इरोड होकर जो स्ट्रीम है वो बैकवर्ड मूव करती है और जो कोर्स है उसको लेंथन करती है। आप इसको अच्छे से समझ, समझ लीजिएगा। जो रिवर की जो स्ट्रीम के जो ओरिजिन होते हैं वहां से इरोजन होते हैं और ये पीछे की ओर बढ़ते हुए जो स्ट्रीम का जो जनरल डायरेक्शन है उसके अपोजिट साइड में बढ़ते हुए ये अपने कोर्स को बड़ा कर लेती है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं इसी में हम लोग सबसिक्वेंट रिवर का। The Chambal, Sindh, Ken, Betwa meet the Yamuna and Son meets the Ganga at right angles. They are the subsequent drainage of the Ganga drainage system. जो गंगा drainage system के ये जो नदियां हैं ये सबसिक्वेंट ड्रेनेज है, ठीक है। यहाँ फिगर में हम लोग देखते हैं सबसिक्वेंट रिवर का। यहाँ देखिए सबसिक्वेंट रिवर ये लगभग 90 डिग्री पर कॉन्सिक्वेंट रिवर से मिली है, तो
इसका जो डायरेक्शन है वो जनरल डायरेक्शन से थोड़ा भिन्न है।
यहाँ पर आप लोग देख लीजिए। नेक्स्ट चलते हैं। Resequent streams are streams whose course follows the original relief but at a lower level than the original slope. Example, that is flows down a course determined by the underlying strata in the same direction. These streams develop later and are generally a tributary to a subsequent streams. ये देखिए ये क्या कहता है, जो रिसिक्वेंट स्ट्रीम है वो ओरिजिनल रिलीफ को फॉलो करती है, जो उभार है, जो ढलान है, उसके हिसाब से ही वो चलती है, लेकिन जो ओरिजिनल स्लोप है उससे थोड़ा नीचे से, मतलब ये ये बताना चाहता है कि रेसिक्वेंट है वो कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम की तरह ही है, लेकिन कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम के सोर्स से रेसिक्वेंट का सोर्स नीचे होता है और ये सब्सिक्वेंट स्ट्रीम के डेवलपमेंट होने के बाद डेवलप होता है। पहले कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम डेवलप होती है और उससे नीचे, उसके सोर्स से नीचे से एक नया स्ट्रीम डेवलप होता है और वो सेम रिलीफ को फॉलो करती है और वो सब्सिक्वेंट स्ट्रीम के थ्रू कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम में मिल जाती है। नेक्स्ट देखते हैं obsequent streams. Obsequent streams are streams flowing in the opposite direction of the consequent drainage. अब देखिए जो ऑब्सिक्वेंट स्ट्रीम्स है, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पर इसका जो डायरेक्शन बताया गया है ये कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम के अपोजिट में जा रहा है। ये कैसे चला गया? यहाँ पर तो स्लोप तो इधर का है लेकिन इधर जा रहा है। तो एक्चुअली यहाँ पर जो वीक स्ट्राटाज हैं, जो कमजोर सतह है, उसको स्ट्रीम ने इरोड किया है और अपना एक स्लोप बना लिया है, और जो यहाँ पर जो जनरल रिलीफ है उसके अपोजिट होकर कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम के अपोजिट डायरेक्शन में बहते हुए सब्सिक्वेंट स्ट्रीम के थ्रू कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम में मिल रही है। नेक्स्ट देखते हैं dendritic drainage. A pattern of drainage which is branching, ramifying or dichotomizing, thereby giving the appearance of a tree. देखिए ब्रांचिंग, रेमिफाइंग और डिकोटोमाइजिंग, ये इसका मतलब होता है शाखों में बटना। मतलब जो वृक्ष है उसकी डालियाँ जिस तरीके से होती हैं उस तरीके से डालियों में, शाखों में बटना, इसका तीनों का मतलब ये है। डेंड्राइटिक ड्रेनेज है, इस पे क्वेश्चन भी आता है कि क्वेश्चन भी एक दो बार आ चुका है ऐसे एग्जांपल में कि नॉर्दर्न प्लेन्स की जो नदियाँ हैं वो किस पैटर्न पे हैं। तो आप लोग ये ध्यान दीजिएगा कि डेंड्राइटिक ड्रेनेज, इसको थोड़ा बढ़िया से देखिएगा। तो ये क्या कर रहा है कि it's a pattern of drainage जो वृक्षों की शाखाओं की तरफ बढ़ जाता है और ये एक वृक्ष का ही अपीयरेंस की तरह, ये वृक्ष का ही एक रूप ले लेता है। जो ड्रेनेज पैटर्न है वो एक वृक्ष की तरह शाखाओं में बढ़ जाती है और वो एक वृक्ष का ही रूप ले लेती है। इसका मतलब ये है। नेक्स्ट पॉइंट, तो dendritic pattern develops where the river channel follow the slope of the terrain. ये पॉइंट कहता है कि डेंड्राइटिक पैटर्न वहाँ डेवलप होता है जहाँ पर रिवर जो भूभाग का जो ढाल है, स्लोप ऑफ द टेरेन, उसी को फॉलो करती है। Next point, the stream with its tributaries resemble the branches of a tree, thus the name dendritic. तो डेंड्राइटिक पैटर्न उसको बोलते हैं जो एक वृक्ष को रिसेंबल करते हैं। यहाँ पर हम ये फिगर में देखते हैं कि ये मेन स्ट्रीम हो गया, ये ट्रिब्यूटरी हो गया, और ये ट्रिब्यूटरी और मेन स्ट्रीम मिलकर एक वृक्ष को रिसेंबल कर रही हैं, वृक्ष की डालियों को रिसेंबल करती हैं, शाखाओं में ये बटी हुई हैं ट्रिब्यूटरी और इसकी नदियाँ। और यहाँ पर नेक्स्ट फिगर में तो क्लियर ही लग रहा है कि एक वृक्ष की भांति ही दिख रहा है पूरा। अगर इसमें पत्तियाँ अगर इस फोटो में फिगर में लगा दिया जाए तो ये एक पूरा वृक्ष ही हो जाएगा। आप ये ध्यान रखिएगा, डेंड्राइटिक मतलब resemblance of tree and it is mostly prominent in Indo Gangetic plains. Next देखते हैं, most of the rivers of Indo Gangetic plains are of dendritic. तो हमने ये देखा कि इंडो गंगेटिक प्लेन्स की जो मोस्ट ऑफ द रिवर्स हैं वो डेंड्राइटिक हैं। देखिए मोस्ट हमेशा इसलिए लगाया कि ऑल नहीं हो सकते, जो ऑल है ये एक ऐसा वर्ड है जो अक्सर नेगेटिव होता है, तो यहाँ पर मोस्ट वर्ड यूज किया गया है कि सभी नदियाँ नहीं लेकिन मैक्सिमम नदियाँ जो हैं वो इंडो गंगेटिक प्लेन के वो डेंड्राइटिक है। यहाँ पर हम ये फिगर में देखते हैं जो दो नंबर जहाँ पे लिखा हुआ है ये नॉर्दर्न प्लेन है और यहाँ पर जो ड्रेनेज पैटर्न है वो डेंड्राइटिक टाइप होता है। नेक्स्ट देखते हैं ट्रेलिस पैटर्न।
River joined by its tributaries at approximately right angles develops a trellis pattern. सहायक नदियां जब नदियों को अप्रोक्सीमेटली राइट एंगल पे जब ज्वाइन करती हैं तो एक ट्रेलिस पैटर्न डेवलप होता है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। A trellis drainage pattern develops where hard and soft rocks exist parallel to each other. यहाँ पर क्या नोट करने वाली बात है कि ट्रेलिस पैटर्न वहां डेवलप होता है जहां पर hard rock and soft rock दोनों पैरेलली एग्जिस्ट होते हैं, ताकि सॉफ्ट रॉक पे नदियां जो है वो इरोशन करके अपना कोर्स बना ले और हार्ड रॉक एक उभरा हुआ पार्ट बन जाए। Next point, the old folded mountains of the Singhbhum Chotanagpur plateau में जो आता है have drainage of trellis pattern. तो सिंहभूम में Chotanagpur प्लेट्यू में जो ओल्ड फोल्डेड माउंटेन माउंटेन है वहाँ की जो ड्रेनेज पैटर्न है वो ट्रेलिस पैटर्न है। यहाँ फिगर में हम देखते हैं ट्रेलिस पैटर्न कैसा होता है। यहाँ देखिए ridges of the resistant rock दिखाया गया है और ये नदियां हैं और इसकी सहायक नदियां हैं और ये ट्रेलिस पैटर्न कैसा होता है ये देख रहे हैं। यहाँ फिगर में यहाँ क्लियर होता है। ये देखिए यहाँ पे जो नदियाँ हैं स्ट्रीम्स हैं ये सॉफ्ट रॉक्स हैं और जो रिजेज हैं वो हार्ड रॉक हैं, वहाँ पे इरोशन नहीं हुआ है और ये जो सहायक नदियाँ हैं राइट एंगल से मिलती हैं। तो ये ट्रेलिस पैटर्न है, ये याद रखिएगा इसमें कि river joined by its tributaries at approximately right angle, एक पॉइंट। दूसरा point, it develops where hard and soft rock exist parallelly, and third point, it it is most prominent in in Chotanagpur plateau of Jharkhand. ये तीन पॉइंट याद रखिएगा। ट्रेलिस पैटर्न का ये फिगर अपने दिमाग में रख लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं rectangular drainage. It develops on strongly jointed rocky terrain. ये वो वहां पर डेवलप होता है जहां पर जो भूभाग है वो काफी मजबूती से जुड़ी हुई है। Next point, the drainage pattern marked by right angled bends and right angled junctions between tributaries and the main stream is known as rectangular drainage. जो ड्रेनेज पैटर्न है वो राइट एंगल बेंड्स, जो ड्रेनेज पैटर्न है वो पैटर्न में ये दिखता है कि जो ट्रिब्यूटरीज जो हैं वो राइट एंगल से बेंड भी होती हैं, मुड़ती भी हैं और राइट एंगल से ही मेन river को ज्वाइन करती हैं। उस तरीके के ड्रेनेज पैटर्न को रेक्टेंगुलर ड्रेनेज पैटर्न कहते हैं। यहाँ फिगर में ये चीज स्पष्ट हो रहा है, ये देखिए यहाँ पर जो ये सब ये जो ट्रिब्यूटरीज हैं ये राइट एंगल से मुड़ती हैं, अपना कोर्स चेंज करती हैं और राइट एंगल से ही मेन river में ज्वाइन करती हैं। तो वो ड्रेनेज पैटर्न जिसमें ट्रिब्यूटरीज अपने मेन river को राइट एंगल से मुड़कर राइट एंगल पे ही ज्वाइन करे उसको हम लोग रेक्टेंगुलर ड्रेनेज पैटर्न कहते हैं और ये स्ट्रांगली जॉइंटेड रॉकी टेरेन पर डेवलप होता है। नेक्स्ट देखते हैं radial pattern. The radial pattern develops when streams flow in different directions from a central peak or dome-like structure analogous with the spokes of a wheel. Radial pattern वहां डेवलप होता है जहां पर स्ट्रीम्स एक उभरा हुआ एक उभरा हुआ भाग, सेंट्रल पीक, एक डोम लाइक स्ट्रक्चर वहां से बहना शुरू करता है, तो रेडियल पैटर्न वहां पर डेवलप होता है। उसी तरह जैसे आप साइकिल के चक्के का स्पोक्स जो होते हैं किस तरीके से सभी डायरेक्शंस में निकले हुए होते हैं, आप उसको ध्यान में रखिएगा तो आपको रेडियल पैटर्न समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, मैं फिगर के द्वारा इसको काफी अच्छा से समझा दूंगा। A good example of a radial drainage pattern is provided by the rivers originating from the Amarkantak mountain. जो अमरकंटक माउंटेन का जो ड्रेनेज पैटर्न है वो बहुत ही एक अच्छा एग्जाम्पल है रेडियल पैटर्न का। Next point, rivers like Narmada, Son, Mahanadi originating from the Amarkantak hills flow in different directions and are good examples of radial pattern. देखिए जो अमरकंटक हिल है, जो सतपुड़ा और Vindhya का जो मीटिंग पॉइंट है, जो लोकेटेड इन एमपी, वो रेडियल पैटर्न का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। This pattern is also found in the Girnar hills and Mikir hills of Assam. Mikir hills of Assam और गिरनार हिल्स गुजरात के यहाँ पर भी ये पैटर्न देखने को मिलता है। यहाँ पर ये देखिए फिगर में क्लियर समझ में आ रहा है कि सेंट्रल अपलिफ्ट है, यहाँ पर सेंट्रल पीक है, यहाँ से स्ट्रीम्स हाइट के कारण, स्लोप के कारण ये, ये स्ट्रीम्स नीचे की ओर बहती हैं और अलग-अलग स्ट्रीम्स हैं, ये एक ही नदी की स्ट्रीम नहीं है, अलग-अलग स्ट्रीम्स हैं। ये स्लोप के कारण पीक से नीचे की ओर बहना शुरू करती हैं। यहाँ फिगर में तो क्लियर ही समझ में आ जाता है कि किस तरीके से रेडियल पैटर्न डेवलप होता है। ये रेडियल पैटर्न होगा, इसको आप लोग याद कर लीजिए। ये इसमें याद करने वाले पॉइंट ये है कि it is analogous with the spoke of a wheel and develops when streams flow in different directions from a central peak, and, uh, it's most prominent in Amarkantak hills where rivers like Narmada, Son and Mahanadi flow in radial pattern. Next, drainage system in India. The drainage systems of India are mainly controlled by the broad relief features of the subcontinent. जो हमारा सबकॉन्टिनेंट है उसके जो broad relief features हैं, जो उभार हैं, वो ड्रेनेज सिस्टम को कंट्रोल करती हैं। Next point, there are several basis for classifying drainage systems of India. This are, देखिए बहुत सारे बुक्स में बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है, कहीं कहीं एक दिया हुआ है, दो दिए हुए हैं। मैंने जो अलग-अलग बुक में जो बेसिस दिए हुए हैं, मैंने उन सभी बेसिस को यहाँ पर ऐड कर दिया है और मैंने यहाँ पर तीन बेसिस दिखाया है। This are size of the catchment area, catchment area के साइज पे हम लोग नदियों को डिवाइड करते हैं। मोड्स ऑफ ओरिजिन, ओरिजिन के हिसाब से उसको क्लासीफाई करते हैं कि वो कहाँ ओरिजिनेट हुआ है, पेनिनसुलर है कि हिमालयन है। ओरिएंटेशन टू द सी, उनका किस सी की ओर डायरेक्शन है, वो Bay of Bengal में जाती है कि Arabian Sea में जाती है। तो ये तीन बेसिस मैंने यहाँ पर दिखाया है। नेक्स्ट देखते हैं, size of the catchment area के हिसाब से क्लासीफाई करते हैं। ये देखिए, ये जो के एल राव साहब 1977 में इन्होंने नदियों को कैचमेंट एरिया के साइज के हिसाब से क्लासीफाई किया था। तो राव साहब क्या कहते हैं, पहला पार्ट देखते हैं। इन्होंने तीन भाग में बांटा था, मेजर, मीडियम, माइनर। तो मेजर river सिस्टम को देखते हैं। With catchment area of 20,000 square kilometre and above, वो नदी जिसका कैचमेंट एरिया 20,000 स्क्वायर किलोमीटर और उससे ज्यादा हो, उसको मेजर river सिस्टम में उन्होंने रखा है। It accounts for 58% of the total run off of all the rivers of India. जो हमारे देश की जो सभी नदियां हैं उसका टोटल रन ऑफ, उस टोटल रन ऑफ के 58% रन ऑफ जो है वो मेजर river सिस्टम का ही है। They are 14 in numbers and are in high rainfall area. वो लगभग 14 हैं, नंबर में 14 हैं और वो हाई रेनफॉल एरियाज में ज़्यादातर पाई जाती हैं। जो मेजर river सिस्टम है वो हाई रेनफॉल एरिया में पाई जाती हैं। देखिए जो यहाँ पर आंकड़े दिए हुए 58% है, कुछ क्वेश्चन कुछ बुक्स में 85% दिया हुआ है, कुछ में 58% दिया हुआ है। तो हम लोग ये आंकड़ों के चक्कर में नहीं फंसते हैं, बस हम लोग इतना याद करते हैं कि जो मेजर river सिस्टम है वो एक major percentage total run off of all the rivers में मेजर परसेंटेज वो उन्हीं का है, मेजर river सिस्टम का ही है।
नेक्स्ट देखते हैं medium river basin with catchment area of 2000 square kilometre to 20,000 square kilometre. तो 2000 और 20,000 के बीच में जिसका कैचमेंट एरिया उसको मीडियम river बेसिन में रखा गया। और यहाँ पर it account for seven percent of the total run off of all the rivers. तो हमने क्या देखा कि मीडियम river बेसिन का जो कैचमेंट एरिया है वो account for around seven percent of total run off. तो हमने क्या देखा, जो मीडियम river बेसिन है, जो मीडियम रिवर्स हैं, उनके जो रन ऑफ हैं वो लगभग टोटल रन ऑफ के सेवन परसेंट है। They are forty four in all and are in medium rainfall. तो जो मीडियम river बेसिन है वो मीडियम रेनफॉल वाले एरिया में है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। These are further divided into three sub groups depending upon the direction of flow. जो मीडियम river बेसिन है वो तीन सब ग्रुप में डिवाइड हुई है, वो basis of direction of flow में 19 are west flowing, 21 are east flowing and remaining 4 flow to the other countries. तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि वेस्ट फ्लोइंग और ईस्ट फ्लोइंग river है। मैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो में मैंने नहीं डाला है, नेक्स्ट वीडियो में मैं east flowing and west flowing river के बारे में बढ़िया से बता दूंगा। तो इस मीडियम river बेसिन के जो तीन सब ग्रुप हैं उसमें क्या है, west flowing and east flowing and four flow to the other countries. Other countries कुछ नदियां हमारे जो है दूसरे देश से आती हैं और वो दूसरे देश में चली जाती हैं। तो ये तीन सब ग्रुप्स में हमें मीडियम river बेसिन को राव साहब ने बांटा है। नेक्स्ट देखते हैं minor river basin with catchment area below 2000 square kilometre. जिसका कैचमेंट एरिया 2000 स्क्वायर किलोमीटर से नीचे है उसको माइनर river बेसिन में रखा गया है। And it accounts for 8% of the total run off of all the rivers of India. Minor river का जो रन ऑफ है वो टोटल रिवर्स के टोटल रन ऑफ है वो 8% है। They are large in numbers, ये इनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। They are either located in dry areas और in the coastal areas, specially on west coast. इनका जो माइनर रिवर्स जो हैं ये मोस्टली ड्राई एरियाज में है या फिर कोस्टल एरियाज में है, और कोस्टल एरियाज में भी specially in west coast. Next देखते हैं ओरिजिन के बेसिस पे हमने नदियों को जो क्लासीफाई किया है वो देखते हैं। Depending upon the origin of rivers, two broad drainage systems of India are generally recognized. Origin के बेसिस पे हमने ड्रेनेज सिस्टम को दो भाग में बांटा है। पहला ड्रेनेज सिस्टम है हिमालयन ड्रेनेज एंड सेकंड है पेनिनसुलर ड्रेनेज। हिमालयन ड्रेनेज जिसको हम एक्स्ट्रा पेनिनसुलर ड्रेनेज भी कहते हैं, जिसका एग्जांपल इंदूस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा और उनके सहायक नदियां हैं। पेनिनसुलर ड्रेनेज जो महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा एंड तप्ती हैं, ये पेनिनसुलर ड्रेनेज हैं। मतलब जो Himalaya से जो नदियां निकली हैं उसको हम लोग Himalaya ड्रेनेज में रखे हैं, और जो
जो peninsular India से जो नदियाँ निकली हैं उसको हम लोग पेनिनसुलर river में रखे हैं।
मतलब ओरिजिन के हिसाब से हम ड्रेनेज सिस्टम को दो भाग में बांट सकते हैं, हिमालयन एंड पेनिनसुलर। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हम लोग ओरिएंटेशन टू द सी के हिसाब से हम लोग नदियों को क्लासिफाई करते हैं। Orientation to the sea means नदियों का डायरेक्शन किस समुद्र की तरफ है, वो Arabian Sea की तरफ है या बे ऑफ Bengal की तरफ है। फिगर में हम लोग देखते हैं कि ये जो ऊपर से नदियां देखी हैं, ये जो इंदुस नदी है, इनकी सहायक नदियां झेलम, रवि, सतलज, ये यहाँ पर आकर यहाँ पर Arabian Sea में मिल जाती हैं, और यहाँ पर गंगा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी ये बे ऑफ Bengal में मिल जाती हैं। तो हम लोग ओरिएंटेशन टू द सी के हिसाब से भी नदियों को, ड्रेनेज सिस्टम को हम लोग क्लासिफाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं। The Indian drainage is divided into two major drainage system on the basis of orientation to the sea. This include the Bay of Bengal drainage and the Arabian Sea drainage, जो हमने देख लिया है। Next point, about 77% of the drainage area of the country is oriented towards the Bay of Bengal. It consists of a large number of rivers like the Ganga, the Brahmaputra, the Mahanadi, the Godavari, the Krishna and Kaveri. यहाँ पर 77% मतलब वही देखिए, फिर यहाँ पे आंकड़े आ गए। तो यहाँ पर हमें क्या ध्यान में देना है, तो ड्रेनेज एरिया के जो मेजर पार्ट है वो ओरिएंटेड है किसकी तरफ, बे ऑफ Bengal की तरफ। हमें ये ध्यान देना है, आंकड़ों के पीछे ज़्यादा नहीं भागना है, हमें ये ध्यान देना है कि जो हमारा मेजर पार्ट है बे ऑफ Bengal की तरफ ओरिएंटेड है। और ये जो निम्नलिखित नदियां हैं इनमें इनके एग्जाम्पल हैं गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, ये इनका एग्जाम्पल है। Next point, the Arabian Sea drainage spreads over 23% of the country surface flow area which commands river basins like the Indus, the Narmada, Tapti, the Sabarmati, Mahi and a large number of swift flowing western coast rivers descending from the Western Ghats. जो Arabian Sea की तरफ जिसका ओरिएंटेशन है वो 23% है। फिर वही मतलब माइनर आप रख, रख सकते हैं, माइनर में भी आप याद रखिएगा कि 23% के हिसाब से, माइनर मतलब ऐसा नहीं कि 50% से कम, लगभग माइनर मीन्स अराउंड 25, 20, 23, आप इतना याद रख लीजिएगा। फैक्ट्स आंकड़े तो कभी एग्जाम में आते नहीं है, आप याद रख लीजिएगा कि around 23% of the country surface flow they are oriented towards the Arabian Sea. And जो Arabian Sea की तरफ जो ओरिएंटेशन में जो नदियाँ आती हैं वो कौन कौन सी नदियाँ आती हैं, नर्मदा, तापी, साबरमती, माही, और वो नदियाँ जो वेस्टर्न, Western Ghats से निकलती हैं और वेस्टर्न कोस्ट की तरफ बहती हैं। Next point, some rivers form inland drainage. देखिए कुछ नदियाँ जो हैं वो इनलैंड ड्रेनेज बनती हैं, वो मतलब यानी कि कोई समुद्र में जाती नहीं है, वो अपना ही अपना एक तालाब में मिल जाती हैं या फिर कहीं जाके लुप्त हो जाती हैं। जैसे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर मैंने इनलैंड ड्रेनेज का डिफिनेशन मैंने यहाँ पे लगाया है। Inland drainage is that drainage in which rivers do not reach on ocean और sea but empty their waters in lake और एन इनलैंड सी। मतलब जो inland drainage की जो नदियां हैं, कुछ नदियां ऐसी हैं जो समुद्र में नहीं जाती हैं, बल्कि वो अपने पानी को किसी समुद्र में या फिर इनलैंड सी में, इनलैंड सी मतलब जो मेन समुद्र में कनेक्टेड नहीं है उसमें जाके गिर जाता है। Next point, characteristics of inland drainage. In inland drainage streams joins lakes और इनलैंड सी, वो लेक और इनलैंड सी को ज्वाइन करती है, मेन समुद्र को नहीं ज्वाइन करती हैं। They are fed by raining water, वो बारिश के पानी से उनको, उनको पानी मिलता है। During rains they experience flash floods, flash floods वैसे ही नदियों में आता है mostly. During dry season they get dry, और ड्राई सीजन में वो, वो सूख जाती हैं। तो inland drainage का यहाँ पर एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, एग्जाम्पल river लूनी। लूनी जो है it originates from Pushkar valley of the Aravalli range near Ajmer. ये अजमेर के पुष्कर वैली के पास ये ओरिजिनेट होती हैं। और marshy land of Rann of Kutch of Gujarat, Rann of Kutch जो गुजरात का रन ऑफ कच्छ है उनके मार्सी लैंड में ये, ये एंड हो जाती हैं। ये पुष्कर वैली से निकलती हैं और रन ऑफ कच्छ में विलुप्त हो जाती हैं। लूनी जो है ये inland drainage का एक बहुत अच्छा उदाहरण है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, this lopsided distribution is due to the location of the watershed separating the drainage systems falling into the Bay of Bengal and Arabian Sea.
ये लो साइडेड डिस्ट्रीब्यूशन क्यों है? Arabian Sea की तरफ ओरिएंटेशन कम है और बे ऑफ बंगाल की तरफ ओरिएंटेशन ज़्यादा क्यों है? क्योंकि ये जो वाटर शेड का जो लोकेशन है वो ये सब डिसाइड करती है। वाटर शेड के लोकेशन के कारण ओरिएंटेशन है वो वो डिपेंड करता है। नेक्स्ट देखते हैं Himalayan river system. This rivers are again sub divided into two groups. Himalayan river है उसको अगेन हम लोग दो ग्रुप में बांटे हैं, trans Himalayan and Himalayan. Trans Himalayan मतलब trans Himalayan rivers originate beyond the great Himalaya. देखिए वही एंटीसीडेंट की बात कर रहे हैं यहाँ पर। This are Indus, the Sutlej, the Brahmaputra rivers. तो जो हिमालयन, जो ट्रांस हिमालयन river है वो Himalaya के उस तरफ से है, मतलब तिब्बतन प्लेट्यू से है, वो, वो, वो Himalaya से नहीं निकली है, वो तिब्बतन प्लेट्यू से निकली है और Himalaya को क्रॉस करते हुए भारत में आई है और फिर भारत से दूसरे देश में चली गई है। वो नदियाँ कौन सी हैं? इंदु, सतलज, ब्रह्मपुत्रा। और गंगा इसमें नहीं है क्योंकि गंगा तो उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में हमारे उत्तराखंड से निकली है, तो वो तिब्बतन प्लेटू से निकली नहीं है, तो ट्रांस हिमालयन river में गंगा नहीं आएंगी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं द हिमालयन rivers. तो हिमालयन river को हम लोग दो भागों में बांटते हैं, ट्रांस हिमालयन एंड हिमालयन। तो हिमालयन river को देखते हैं कि हिमालयन river किसको कहते हैं। ट्रांस हिमालयन तो हो गया, अब हिमालयन river को देखते हैं। तो Himalayan rivers are those which originate in the Himalayas and flow through the northern plains. Example Ganga, Yamuna and their tributaries. तो हिमालयन रिवर्स वो Himalaya में ओरिजिनेट होती हैं और नॉर्दर्न प्लेन, प्लेन, प्लेन में बहती हैं। उनका एग्जाम्पल है गंगा और यमुना और उनकी सहायक नदियाँ। हमने क्या देखा कि हिमालयन river को हम लोग दो भाग में बांटा है, trans Himalayan and Himalayan. Trans, trans Himalaya किसे कहते हैं? जो Himalaya के दूसरी तरफ से जिनका उद्गम हुआ है, जो तिब्बतन प्लेट्यू से जिनका उद्गम हुआ है। और हिमालयन river जो किसको कहते हैं? जो Himalaya के पर्वतों से ओरिजिनेट हुई हैं और नॉर्दर्न प्लेन से बहती हैं। इसका एग्जाम्पल गंगा और यमुना है। नेक्स्ट लोग देखते हैं features of Himalayan river system. Himalayan river system के फीचर्स क्या है? The Himalayan drainage system comprises all the international rivers of India. Himalayan drainage system में India के सभी इंटरनेशनल रिवर्स आ जाते हैं, जैसे इंदु, इंदूस, द गंगा, द ब्रह्मपुत्रा, ये तीनों इंटरनेशनल river हैं, मतलब दूसरे देश से आई हैं या तो फिर दूसरे देश में गई हैं। इनका सोर्स, सोर्स किसी और देश में है या फिर माउथ किसी और देश में है। इनका सोर्स और माउथ के बीच में एक से ज़्यादा देश आए हैं। Many of the Himalayan rivers existed even before the Himalayan ranges were uplifted. ये, ये कहता है कि जो बहुत सारी जो हिमालयन river ऐसी है जो हिमालयन रेंज के पहले से ही एग्जिस्ट कर रही है। वही एंटीसीडेंट river की यहाँ पर भी बात हो रही है। जो तो हमने एंटीसीडेंट रिवर्स की डिफरेंस देख ही लिया है। वही सेम चीज़ यहाँ पर यह भी करा है कि many of the rivers existed even before the Himalayan ranges were uplifted, जो हमने देख लिया है। The gorges of the Indus, the Sutlej, the Alaknanda, the Gandak, the Kosi and the Brahmaputra clearly indicates that these rivers are older than the mountains themselves. हमने ये भी देख रहे हैं गोर्जेस फॉर्मेशन कैसे होता है और वो एंटीसीडेंट कैसे होता है। तो यही बात करता है कि जो गोर्जेस हैं, जो इंदूस, सतलज, अलकनंदा, गंडक और कोसी के जो गोर्जेस हैं, वो क्लियरली इंडिकेट करता है कि this rivers are older than the mountains themselves. Gorges है, इट मीन्स कि नदियां पहले से थी, माउंटेन बीच में निकले हैं और इरोशन के थ्रू वो रास्ता बन, बनता चला गया और पहाड़ें जो उभरती चली गई और गोर्जेस कंटिन्यू होता चला गया।
This rivers originated in the Tibetan side beyond the mountain ranges of the Himalaya. ये तिब्बतन साइड में ओरिजिनेट होती हुई है और माउंटेन रेंज को क्रॉस करते हुए India में आई है। Next point, thus the Himalayan rivers are typical examples of antecedent drainage, जो हमने देख ही लिया है। These rivers are in their youthful stage, carving out a number of erosional landforms like waterfalls, cataracts, rapids, gorges, steep slopes and river terraces. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो हिमालयन river है ये यूथफुल स्टेज में है, ये यंग स्टेज में है और ये बहुत सारा इरोजनल लैंड लैंडफॉर्म्स को बनाती हैं, जैसे waterfall, cataracts, rapids, gorges, steep slopes, river terraces. तो ये इरोजनल लैंडफॉर्म्स हैं, ये इरोजन के द्वारा बनती हैं। तो हिमालयन river है वो यूथफुल स्टेज में है, वो बहुत सारे इरोजनल लैंडफॉर्म्स बनाती हैं, ये इनका इरोजनल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, Himalayan rivers are eroding as well as depositing agent. Himalayan river जो है वो इरोजन भी करती है और वो डिपोजिशन भी करती है। वो प्लेन्स और डेल्टास में डिपोजिट करती हैं और हिमालयन के अपर कोर्स में इरोजन करती हैं। नेक्स्ट स्लाइड से ये सब पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे। अभी ये दिमाग में रखते हैं कि जो हिमालयन river है वो यूथफुल स्टेज में है, उनका इरोजनल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, ये तिब्बतन साइड से ओरिजिनेट होती हैं और बहुत सारे हिमालयन रिवर्स एंटीसीडेंट हैं। नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। Most of the Himalayan rivers are perennial. It means that they have water throughout the year. These rivers receive water from rains as well as from the melted snow from the lofty mountains. देखिए जो हिमालयन river है वो मोस्ट ऑफ द rivers, देखिए हमेशा मोस्ट ही यूज किया, ऑल नहीं यूज किया है। Most of the Himalayan rivers are perennial means यहाँ पूरे साल पानी पाई जाती है। बरसात के दिनों में ये बरसाती पानी से होती है और नॉर्मल दिनों में ये पहाड़ों पे जो बर्फ है उनके पिघलने से इन्हें पानी मिलता है। तो यार they are perennial, whole year they are having water. Next point, the Himalayan rivers have long courses from their source to the sea. इन जो हिमालयन river है इनका कोर्स काफ़ी लंबा होता है, सोर्स और माउथ के बीच में इनके जो कोर्स हैं ये काफ़ी लंबी नदियां होती हैं। Next point, they perform intensive erosional activity in their upper courses and carry huge loads of silt and sand. ये अपर पार्ट में काफ़ी हैवी इरोजन करती हैं and carry huge loads of silt and sand. ये इरोजन करती हैं और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अपने साथ सिल्ट और सैंड को कैरी करती हैं। In the middle and the lower courses, these rivers form meanders, oxbow lakes and many other depositional features in their floodplains. जो लोअर कोर्स में ये नदियां मिएंडर्स, ऑक्सबो लेक्स और बहुत सारे डिपोजिशनल फीचर्स को बनाती हैं, अपने फ्लड प्लेन्स में बहुत सारे डिपोजिशनल फीचर्स को बनाती हैं। They also have well developed deltas. इनके हिमालयन रिवर्स के जो डेल्टा हैं ये वेल डेवलप्ड हैं। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। Features of peninsular river. Peninsular rivers are much older than Himalayan rivers. जो पेनिनसुलर river है ये हिमालयन river से काफी पुरानी है। They are non perennial, मतलब except few rivers they are non perennial means यहाँ पर सालों भर पानी नहीं मिलती है। जो हमने देखा क्या, Himalayan rivers are perennial but peninsular rivers are not perennial and maximum discharge are in the rainy season, और रेनी सीजन में इनका डिस्चार्ज जो है मैक्सिमम होता है। Next point, the peninsular rivers have reached mature stage and have almost reached their base level. Vertical down cutting is negligible. हमने क्या देखा कि हिमालयन river वो यंग स्टेज में है, लेकिन पेनिनसुलर river जो है वो मैच्योर स्टेज में है। मैं नेक्स्ट स्लाइड में दिखाऊंगा कि एक river के क्या क्या स्टेज होते हैं।
मतलब they are in mature stage, means vertical down cutting is negligible. Peninsular river के वर्टिकल डाउन कटिंग नेग्लिजिबल है। इसी वीडियो में मैं आगे ये पूरी तरह से एक्सप्लेन कर दूंगा। Next point, the rivers are characterized by broad and shallow valleys. जो पेनिनसुलर river की जो वैलीज हैं इनकी ब्रॉड होती हैं और कम गहरी होती हैं, गहराई इनमें, इनमें कम होता है और चौड़ाई इनका ज़्यादा होता है। Next point, the main water divide in peninsular river is formed by Western Ghats which run from north to south close to the western coast. जो पेनिनसुलर river की जो मेन वाटर डिवाइड है वो वेस्टर्न घाट है, जो नॉर्थ से साउथ की ओर जिनका ओरिएंटेशन है, which run from north to south and are close to the western coast. Next point, the velocity of water in the rivers and the load carrying capacity of the streams is low due to the low gradient. Because of low gradient, gradient means ढाल होता है, their velocity of water is low, उनका पानी का जो स्पीड है वो कम होता है और उस जिसके कारण उनका कैरिंग कैपेसिटी भी कम होता है। नेक्स्ट देखते हैं, most of the major rivers of the peninsula such as Mahanadi, the Godavari, the Krishna and the Kaveri originate in Western Ghat and flow eastwards and drain into the Bay of Bengal. ये कहता है कि जो पेनिनसुलर river का जो मोस्ट ऑफ द river है वो, वो वेस्टर्न घाट से ओरिजिनेट होती हैं लाइक गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, एंड वो ईस्टवर्ड फ्लो होते हुए बे ऑफ बंगाल में गिर जाती हैं। मतलब they are eastward flowing rivers. This rivers make deltas at their mouth. ये जो है जहाँ पर ये समुद्रों में मिलती हैं उसको माउथ ऑफ द river बोलते हैं, तो they form deltas, means eastward flowing rivers make deltas at their mouth. ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये मैं एक्सप्लेन करूंगा नेक्स्ट में, आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि this rivers makes eastward flowing rivers make delta at their mouth. Next point, but the west flowing rivers of Narmada and Tapi as well as those originating from the Western Ghats and falling in the Arabian Sea form estuaries in the place of deltas. अब ये देखिए, ये दो पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन में पूछता है। जो ये जो दूसरा पॉइंट है ये बताता है कि जो वेस्ट फ्लोइंग river है लाइक नर्मदा एंड तापी और जो वेस्टर्न घाट से निकलती हैं और Arabian Sea में जो मिलती हैं वो अपने माउथ के पास दिस रिवर्स फॉर्म एस्चुरीज, ये डेल्टा के जगह पे एस्चुरीज बनाती हैं। हमने क्या देखा कि east flowing rivers they form delta at their mouth and west flowing rivers they make estuaries in place of deltas. तो ये याद करने वाली पॉइंट है, east flowing rivers make delta at their mouth and west flowing rivers make estuaries in place of deltas. ये क्यों ऐसा होता है, ये जब हम, अ, पेनिनसुलर river का जब डिटेल्स में पढ़ेंगे तो उसमें हम ये चीज़ देखेंगे कि आखिर ऐसा क्यों होता है। बस अभी इतना याद रख लीजिए कि east flowing rivers make delta at their mouth and west flowing rivers make estuaries at their mouth. Next देखते हैं, there are three stages of river. जैसे हमने देखा कि जो हिमालयन river है वो यूथफुल स्टेज में है और जो पेनिनसुलर river है वो मैच्योर स्टेज में है, तो वहीं पर मैंने ये जानबूझकर डाला है ताकि स्टेजेस ऑफ river से ये पॉइंट क्लियर हो जाए। There are three stages of rivers, youthful, mature and old age. अब देखते हैं यूथफुल स्टेज क्या कहता है। Characteristics of a youthful river. A river in its youthful stage follows a relatively straight course. जो यूथफुल स्टेज में जो river होता है वो रिलेटिवली उनका जो कोर्स होता है वो स्ट्रेट होता है, जो उनका रास्ता होता है वो स्ट्रेट होता है। Next point, the river flowing down a steep gradient. उनका जो स्लोप होता है वो स्टीप होता है, उनका ढाल काफी तेज होती है। क्यों? क्योंकि इरोशन नहीं है, अभी अभी नया है, तो जैसे जैसे पुराना होता जाएगा वैसे वैसे वो इरोशन करके समतल बनाती चली जाएंगी। पेनिनसुलर river की जो स्लोप है वो कम है, हिमालयन river की वो जो स्लोप है उनका ज़्यादा है। तो यूथफुल river की जो स्लोप होती है वो उनका स्लोप स्टीप होता है और वो स्ट्रेट कोर्स फॉलो करती हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, the channel is deeper than it is wide and V shape due to down cutting rather than lateral side to side erosion. देखिए ये यहाँ पर एक ये नोट करिएगा,
जो यूथफुल नदियाँ हैं उनमें डाउन कटिंग ज़्यादा होता है और वो lateral mean side to side erosion उनका कम होता है। इससे क्या होता है कि उनका जो चैनल की जो गहराई है वो बढ़ती चली जाती है और साइड टू साइड उनका जो ब्रेड्थ है वो ज्यों का त्यों बना रहता है, तो उनका चैनल वी शेप बन जाता है।
यहाँ पर हमें तीन चीज़ याद रखना है कि यूथफुल नदियों का डाउन कटिंग यानी कि डाउनवर्ड्स इरोशन ज़्यादा होता है और lateral mean side to side erosion कम होता है, जिसके कारण उनका चैनल वी शेप्ड हो जाता है। Next point, Its velocity is fast and strong, capable of moving all sediment size from ions in solution to silts and clays, also cobbles and boulders. देखिए जब, जब उसके स्ट्रीम बहुत ही फास्ट हैं, स्ट्रांग हैं, तो वो उनका कैरिंग कैपेसिटी भी ज़्यादा होगा, वो silts, clays, cobbles and boulders भी अपने साथ बहा के लेके चली जाएंगी, वो सभी चीज़ बहा के लेके चली जाएंगी। तो जो यूथफुल जो नदियां हैं उनका क्या है, उनका स्ट्रेट कोर्स होता है, सब स्पीड पे ही उनका सब चीज़ चलता है, उनका स्पीड ज़्यादा होता है, उनका स्ट्रेट कोर्स होता है, उनका स्लोप जो ढाल है वो, वो ज़्यादा तेज होता है ताकि वो तभी वो तेजी से निकलती हैं, और उनका डाउन कटिंग ज़्यादा होता है, लैटरल कटिंग कम होता है, जिसके कारण उनके जो चैनल होते हैं वो बीच से बन जाते हैं और स्पीड होने के कारण उनका कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा होता है। नेक्स्ट पॉइंट, ये flood plains does not exist. अब चैनल गहरा है तो फ्लड प्लेन्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। फ्लड प्लेन्स जहाँ पर नदियाँ बाढ़ के टाइम में अपने चैनल से बाहर की ओर निकलती हैं, तो यहाँ पर चैनल ही इतना गहरा है कि पानी जो है बाहर निकलेगा ही नहीं, चाहे कितना भी बाढ़ आ जाए पानी निकलेगा नहीं, तो उनका फ्लड प्लेन नहीं होता है। Next point, rapids may be present due to the water velocity and the presence of boulders in the channel. वहां पर रैपिड्स भी पाए जाते हैं। Next point, waterfalls are also a feature of young river. Waterfall जो होता है वो भी यंग river का एक फीचर होता है। नेक्स्ट हम क्या देखते हैं, difference between rapids and waterfalls. Rapids और वाटरफॉल क्या होता है? Rapids, rapids is just a swift water caused by a drop in level but which has no abrupt change in height. देखिए यहाँ पर हम ये देखते हैं कि रैपिड मतलब वो वाटरफॉल की तरह नहीं होता है। वाटरफॉल और रैपिड दोनों में पानी नीचे की ओर बहती है, लेकिन रैपिड का जो ग्रेडियंट होता है, वो स्लोप होता है, वो कम होता है। उनके हाइट में एब्रप्ट चेंज नहीं होता है, वो धीरे धीरे उनका हाइट कम होता है, एक स्लोप ढलान की तरह इनका पानी यहाँ से गिरता है। लेकिन वाटरफॉल में क्या देखते हैं कि हम लोग एब्रप्ट चेंज इन हाइट, यहाँ से देखिए पूरा नीचे से पानी, पानी ऊपर से नीचे गिरने लगा। Waterfall is an abrupt change in elevation where the water falls directly from the higher to the lower levels. यहाँ पर एब्रप्ट चेंज हुआ है हाइट का, यहाँ पर ऊपर से नीचे गिर रहा है, लेकिन यहाँ पर क्या है, ढलान से नीचे धीरे धीरे गिर रहा है। इस टाइप को हम लोग रैपिड कहते हैं और इसको हम लोग वाटरफॉल कहते हैं। तो हमने क्या देखा कि waterfalls and rapids are the features of youthful river. देखिए peninsular river में भी बहुत सारे वाटरफॉल मिलते हैं, जैसे जोग गरसोप्पा है, ये peninsular river की नदियों पर मिलती हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि rapids and waterfalls are features of a young river. Next देखते हैं, Characteristics of a mature river, the river flows down a moderate gradient. देखिए इरोशन के कारण इनका जो स्लोप होता है, उनका जो ढलान होता है वो कम हो जाता है। इरोशन होते होते इनका जो स्लोप है वो नॉर्मल हो जाता है। Second point, the channel is U shaped and wider than a youthful river, ये deeper than old age channel due to moderate down cutting but also lateral erosion. In general the channel is broader with gentle slopes. देखिए जैसे यूथफुल river होता है उनका डाउन कटिंग ज़्यादा होता है, स्पीड ज़्यादा होता है, इरोशन ज़्यादा होता है, तो उनका डाउन कटिंग ज़्यादा होता है, लैटरल इरोशन कम होता है, तो उनका चैनल जो होता है काफ़ी डीप होता है और भी शेप होता है। लेकिन जो मैच्योर स्टेज की जो river होती है उनका डाउन कटिंग थोड़ा कम हो जाता है और lateral cutting, side to side cutting थोड़ा बढ़ जाता है, जिनके कारण उनका जो चैनल है वो यू शेप हो जाता है। लेकिन उनका down cutting old age river जो है उन, उनसे ज़्यादा होता है। In general the channel is broader with gentle slope, मतलब उनका जो चैनल है वो ब्रॉड होती है और उनका स्लोप जेंटलर होता है। देख सकते हैं the velocity is greater than an old age river but less than a youthful one. जो मैच्योर river की जो वेलोसिटी है वो ओल्ड एज से ज़्यादा होती है और वो यूथफुल से कम होती है, मतलब ये मीडियम लेवल की। Capable of moving many sediment size from ions in solution to silts and clays, also cobbles, but normally not boulders unless peak flooding occurs. इनका स्पीड इतना होता है कि ये अपने साथ सिल्ट्स, क्लेज, कॉबल्स अपने साथ ये बहा के ले जाती हैं। जो बाउल्डर्स होते हैं, जो पत्थर होते हैं, वो ये अपने साथ बहा नहीं पाते हैं जब तक पीक फ्लड ना आए। तो क्लियर ही है कि मैच्योर river जो होती है मीडियम स्टेज की river है, मीडियम स्टेज में ये आ गया तो मैच्योर, मैच्योर river हो गया वो। नेक्स्ट देखते हैं, a flood plain exist with grassy areas beside the river. हमने क्या देखा, यंग स्टेज में, यूथफुल स्टेज में फ्लड प्लेन एग्जिस्ट नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर मैच्योर river में एक फ्लड प्लेन एग्जिस्ट करता है, एक मीडियम साइज का एक फ्लड प्लेन एग्जिस्ट करता है, मतलब अब ये ओल्ड एज की तरफ मैच्योर river बढ़ने लगी है। Next point, meanders may be present though they will not be as curvy as those found in old age river. देखिए मियांडर जो होता है ये ओल्ड एज का फीचर होता है। हमने क्या देखा था हिमालयन river में, हमने हिमालयन river के जो लोअर कोर्स हैं वहां पर मियांडर्स पाए जाते हैं, लेकिन वो उतना कर्वी नहीं होते हैं, और हिमालयन river यूथफुल है। तो हम देख रहे हैं कि कुछ कुछ फीचर्स सभी में लगभग मिलती है, ठीक है। Next point, erosion is present though deposition of sediments also occur. देखिए यहाँ पर इरोजन होता है लेकिन डिपोजिशन भी शुरू होता है। हमने यूजफुल में क्या देखा था कि वहाँ इरोजन प्रोमिनेंट होती है, डिपोजिशन कम होता है, लेकिन यहाँ पर इरोजन भी होता है और डिपोजिशन भी होता है। Next point, there is more water in the stream channel, that is the river has a greater discharge than the youthful river. अब देखिए ग्रेटर डिस्चार्ज तो होगा ही क्योंकि ये पुराना हो गया ना, यहाँ पर इनके ट्रिब्यूटरीज भी बढ़ गए, ट्रिब्यूटरीज भी अपना रास्ता बना लिया, तो यहाँ पर वॉल्यूम ऑफ वाटर इनका बढ़ गया। यूथफुल में उनका ट्रिब्यूटरीज कम होते हैं, तो यहाँ पर जो है इनका, इनका वॉल्यूम जो है, डिस्चार्ज का वॉल्यूम जो है वो बढ़ जाता है। This means the river is capable of carrying more greater volume of sediments. तो मतलब इसका कि सेडिमेंट्स इनमें ये ज़्यादा अपने साथ कैरी करती हैं।
नेक्स्ट देखते हैं। Characteristics of a old age river. The river flows down a very shallow gradient slope. देखिए अब इरोशन होते गया, बढ़ते गया, बढ़ते गया, उनका स्लोप जो है, उनका ढाल जो है वो इरोड हो गया पूरा, और उनका जो ग्रेडियंट है वो सैलो हो गया, इसलिए उनका स्पीड भी कम हो जाएगा अल्टीमेटली। ओल्ड एज के river का उनका जो स्लोप होता है वो कम होता है। Next point, the channel wider than it is deep with a very broad and U shape due to extensive lateral erosion.
देखिए ये पॉइंट ये कह रहा है कि जो मैच्योर river की नदियाँ होती हैं उनकी, उनकी चैनल के गहराई कम होता है और उनकी चौड़ाई ज़्यादा होती है। रीज़न ये होता है कि मैच्योर river में डाउन कटिंग कम होता है और लैटरल इरोशन ज़्यादा होता है, तो डाउन कटिंग कम होने के कारण उनकी गहराई तो वहीं रुक गई लेकिन चौड़ाई बढ़ती चली जाती है और उनका चैनल एक ब्रॉड यू शेप के आकार में आ जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, capable of moving small size sediments that is silts and clays. Small sediments are suspended in the slow moving water giving the river a muddy appearance. Dissolved salts and ions are carried in solution. मतलब ये डिसॉल्व्ड साल्ट्स आयंस ये अपने साथ सिल्ट और क्ले को अपने साथ बहा के ले जाती हैं, लेकिन बाउल्डर्स वगैरह ये नहीं ले जा पाती क्योंकि इनका स्पीड कम होता है और स्मॉल सेडिमेंट्स के प्रेजेंट होने के कारण इनका अपीयरेंस मडी, ये कीचड़नुमा ये दिखती हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, a wide flood plain characterises old age rivers. Old age river का एक कैरेक्टरिस्टिक ही है, एक वाइड फ्लड प्लेन होता है, उनका फ्लड प्लेन बहुत ज्यादा होता है क्योंकि बाढ़ के समय में नदियों का पानी है अपने चैनल से बाहर आ जाती है, तो जहां तक पानी जाता है उसको फ्लड प्लेन कहते हैं। और ओल्ड एज river का जो फ्लड प्लेन होता है वो ज्यादा होता है क्योंकि लेटरल कटिंग के कारण इनका चैनल ब्रॉड हो गया और सैलो डेप्थ गहराई कम हो गई, तो बाढ़ आता है तो पानी बाहर की ओर चला जाता है। तो हम क्या देखते हैं कि ओल्ड एज river का फ्लड प्लेन वो ज्यादा होता है। However the flood plain is often marshy and swampy due to flooding of the river valley. लेकिन इनका जो फ्लड प्लेन होता है वो अक्सर कीचड़ नुमा होता है, दलदला होता है, क्योंकि river वैली का फ्लडिंग होता है तो उनका फ्लड प्लेन जो है मार्सी और स्वैम्पी होता है। नेक्स्ट देखते हैं, curvy S shaped meanders are abundant and prominent features of an older river. तो देखिए मियांडर्स जो है या ये एबंडेंट, वो ओल्ड एज में बहुत ज्यादा होती है मियांडर्स, वो सर्पीला, सर्पीला आकार से एस आकार में, कर्वी एस शेप्ड सर्पीला आकार में वो ओल्ड एज नदियां जो हैं वो अपना रास्ता बनाती हैं। ये एक प्रोमिनेंट फीचर है ओल्डर river का। Next point, oxbow lake exist within the flood plains. अब देखिए मियांडरिंग ज्यादा होगा तो ऑक्सबो लेक भी यहाँ पर ज्यादा होते हैं। वो ऑक्सबो लेक कैसे बनते हैं वो हम लोग देखेंगे। तो हमने ओल्ड एज river का क्या क्या फीचर्स देखा कि its gradients are shallow, its channel are wider because side cutting is more, down cutting is less, they are having low carrying capacity, they are having wide flood plain, they are curvy S shaped, meanders are abundant and oxbow lake exist. तो ये कुछ ओल्ड एज रिवर्स के फीचर्स हो गए। Next point, An oxbow lake is a U-shaped body of water that forms when a wide meander from the main stream of a river is cut off due to extensive erosion and deposition, creating a free-standing body of water. ये ऑक्सबो लेक कैसे बनता है? ऑक्सबो लेक जैसे देखिए ये नदी जो है ओल्ड एज river जो हो गया ये मियांडरिंग कर रही है, सर्पिला आकार से चलती है, एक कर्वी एस शेप के हिसाब से चलती है। तो यहाँ पर जैसे ही जब फ्लड आएगा, जब पानी का बहाव तेज होगा, ये इरोशन करते करते देखिए यहाँ पर इरोशन करते करते ये जो पार्ट है ये, ये आपस में बहुत ही नज़दीक आ गया है। अब, अब यहाँ से ये भी है, जैसे ही फ्लड के टाइम ड्यूरिंग फ्लड्स यहाँ पर जब यहाँ से पानी आएगा तो यहाँ से ये अपना बाँध तोड़कर यहाँ से ये अपना रास्ता मिला लेगा। इट चेंजेस इट कोर्स। तो ये जो मियांडरिंग इफेक्ट बढ़ते बढ़ते यहाँ पर क्या होता है, फ्लड के टाइम में यहाँ पर ये कोर्स चेंज करके एक शॉर्टेड डिस्टेंस अपना कवर कर लेता है और ये जो भाग है मेन चैनल से कट जाता है और ये एक तालाब बन जाता है। ये नदी था पहले, हमने देखा यहाँ पर ये एक नदी था, लेकिन अब यहाँ पर नदी से कट चुका है तो अब ये गहराई रह चुकी है और यहाँ पर पानी है तो ये तालाब बन जाता है, जिसको ऑक्सबो लेक कहते हैं। इसके इनमें इनकमिंग ऑफ वाटर कहीं से नहीं होता है, ये बरसात के पानी से ही इनका इनकमिंग होता है और ये नॉर्मल टाइम में ये सूख जाती हैं। Next point, difference between Himalayan rivers and peninsular rivers. Place of origin, जो हिमालयन रिवर का ये प्लेस ऑफ ओरिजिन क्या है, ये, ये तिब्बतन प्लेट्यू से है या हिमालयन माउंटेन से है। पेनिनसुलर रिवर का क्या है, ये सेंट्रल आइलैंड से और पेनिनसुलर प्लेट्यू से इनका ओरिजिन होता है। Nature flow, they are perennials, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रख लीजिएगा कि हिमालयन रिवर्स आर पेरेनियल, सालों भर इसमें पानी होता है, receive water from glacier and rainfall, rainfall से भी मिलता है और ग्लेशियर से भी मिलता है। लेकिन पेनिनसुलर रिवर है, यहाँ पर कोई ग्लेशियर नहीं है, तो इनका जो है सीजनल ये होता है, ये पेरेनियल नहीं होते हैं and depend mostly on monsoon rainfall. Next देखते हैं delta. Himalayan rivers make only deltas, example Sundarban delta. लेकिन peninsular rivers they, they make both deltas and estuaries like Narmada and Tapi, they make estuaries at their mouth.
And east flowing river like Godavari, Krishna, Kaveri, they make deltas at their mouth.
ठीक है, तो हम क्या देखते हैं कि हिमालयन रिवर वो केवल डेल्टा बनाती है और पेनिनसुलर रिवर वो डेल्टा और एस्चुरीज दोनों बनाती है। टाइप ऑफ ड्रेनेज, इनका ड्रेनेज क्या है, एंटीसीडेंट जो Himalaya, Himalaya पर्वत के बनने से पहले से ही है, and consequent leading to dendritic pattern in plains. इनका जो ड्रेनेज पैटर्न है वो डेंड्राइटिक है। और पेनिनसुलर रिवर का क्या है, superimpose rejuvenated and resulting in trellis, radial and rectangular pattern. तो यहाँ पर दोस्तों ये नोट करने वाली बात है कि इनका जो ड्रेनेज पैटर्न है ये trellis, radial and rectangular pattern है। क्वेश्चन आ सकता है कि trellis pattern exist in Himalayan river, peninsular river. तो आप लोग को ये ध्यान देना है कि जो पेनिनसुलर रिवर का जो ड्रेनेज पैटर्न होता है वो trellis, radial, rectangular, superimpose, rejuvenated होता है, और हिमालयन रिवर की जो ड्रेनेज पैटर्न होता है वो डेंड्राइटिक होता है। Nature of river, long course flowing through the rugged mountains, experiencing headward erosion and river capturing. इनका जो कोर्स होता है ये काफी लंबा होता है, इनका हेडवर्ड इरोशन ज्यादा होता है और वो रिवर कैप्चरिंग इनका प्रोमिनेंट फीचर है। वो दूसरे नदियों को इरोशन करते करते ये दूसरे नदियों को कैप्चर कर लेती हैं। हिमालयन रिवर का ये एक प्रोमिनेंट फीचर है। और पेनिनसुलर रिवर जो है वहाँ पर तो वो पठारी इलाका है और वो पुरानी है, मैच्योर स्टेज में पहुँच चुकी है, इरोशन वहाँ पर कम हो चुका है।
तो पेनिनसुलर रिवर के कैरेक्टरिस्टिक्स हिमालयन रिवर के कैरेक्टरिस्टिक्स से टोटली डिफरेंट हैं। पेनिनसुलर रिवर में रिवर कैप्चरिंग नहीं पाए जाते हैं,
वो एक वेल एडजस्टेड वैलीज में बहती हैं, उनके रास्ते फिक्स्ड हैं और उनकी लंबाई हिमालयन रिवर से काफ़ी कम होती है।
नेक्स्ट देखते हैं कैचमेंट एरिया। हिमालयन रिवर का कैचमेंट एरिया वो काफ़ी लार्ज होता है, पेनिनसुलर रिवर का कैचमेंट एरिया कम होता है। गोदावरी है जिसका ज़्यादा है, बाकी मैक्सिमम जो पेनिनसुलर रिवर है उनका कैचमेंट एरिया कम ही होता है। एज ऑफ द रिवर हमने देखा ही, Himalayan river are in their youthful stage and peninsular rivers are old rivers with graded profile and have almost reached their base level. जो पेनिनसुलर रिवर है वो ओल्ड एज है और उनका डाउन कटिंग अब नहीं होता है और वो लगभग अपने बेस लेवल तक पहुंच चुकी है। इरोशनल कैरेक्टरिस्टिक्स हमने देखा ही कि हिमालयन रिवर है उनका बहुत vertical and lateral erosion is significant and are active erosional and depositional agent. हमने पहले ही देखा है कि हिमालयन रिवर है उनका इरोजनल एक्टिविटी बहुत ही प्रोमिनेंट है, उनका वर्टिकल वर्टिकल और लैटरल इरोजन काफ़ी सिग्निफिकेंट है और वो इरोजनल और डिपोजिशनल एजेंट भी है। Peninsular rivers there is hardly any vertical erosion and are mainly depositional agent. और पेनिनसुलर रिवर का वर्टिकल इरोजन नेग्लिजिबल है, लैटरल इरोजन है, लेकिन वो मेनली डिपोजिशनल एजेंट है। Carrying capacity, transport huge quantities of sediments, हमने देखा ही हिमालयन रिवर के स्पीड ज़्यादा है, उनका ग्रेडियंट ज़्यादा है, तो उनका ट्रांसपोर्टिंग कैपेसिटी भी ज़्यादा है और पेनिनसुलर रिवर का उनका कैरिंग कैपेसिटी कम है। Meander in the plains they make numerous sharp meanders and oxbow lakes. Plain में हिमालयन रिवर जो कि यंग स्टेज है, हमने क्या देखा था कि मियांडरिंग जो है, मियांडरिंग फीचर्स जो है ओल्ड एज का होता है, लेकिन हिमालयन रिवर भी प्लेन्स में काफ़ी मियांडर बनाती हैं और ऑक्सबो लेक भी बनाती हैं। दे मेक सैलो मियांडर्स और पेनिनसुलर रिवर का जो मियांडर होता है, मियांडर है वो कम गहरा होता है। रिवर कैप्चरिंग कॉमन फेना, रिवर कैप्चरिंग हमने देखा भी हिमालयन रिवर का रिवर कैप्चरिंग ज़्यादा है क्योंकि इनका इरोजन ज़्यादा होता है और पेनिनसुलर रिवर का नो रिवर कैप्चरिंग बिकॉज अब इनका इरोजन कैपेसिटी कम हो गया है, स्पीड कम है, इरोजन कम होता है, तो इनका रिवर कैप्चरिंग लगभग नेग्लिजिबल है। ठीक है दोस्तों, अभी ये वीडियो ख़त्म होता है। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में ड्रेनेज पार्ट टू लाऊंगा। मैंने इस वीडियो में ड्रेनेज के कुछ भाग को कवर किया है, बाकी अभी ड्रेनेज में बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो मैं नेक्स्ट के वीडियो में मैं कवर करूंगा। धन्यवाद दोस्तों।